हेलो एवरीवन, laxya rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे semiya ki khir बहुत ही आसान तरीके से और झटपट बनकर तैयार हो जाती है। ये मैंने दस मिनट में बनाकर तैयार की है। वीडियो पूरा देखिए तभी आपको पता चलेगा मैंने किस तरीके से सेवियाँ का खीर बनाकर तैयार की है। तो ये मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और कढ़ाई के अंदर मैंने घी ऐड किया है दो टेबल स्पून और घी को हम हल्का सा गर्म कर लेते हैं। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, channel ko subscribe कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो घी हमारा हल्का सा गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सेवइयाँ। ये मैंने एक कटोरी सेवइयाँ ली है और इसको हम घी के साथ ऐड करके अच्छे से रोस्ट करेंगे और इसको हमें पकाना है लगभग तीन मिनट तक। हल्का सा कलर चेंज होने तक हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो हमारे सेवइयाँ वो जल जाएगी। तो ये लगभग दो तीन मिनट हो गया है सेवइयाँ को पकते हुए। तो इसका आप कलर देख सकते हैं, हल्का सा चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। मैंने गाय का दूध लिया है, आप भैंस का भी ले सकते हैं। मैंने दो गिलास दूध ऐड किया है इसमें, आप चाहो तो तीन गिलास भी दूध ऐड कर सकते हैं। और इसको हम अच्छे से पका लेंगे। दूध हमारा ठंडा था, इसमें थोड़े से लम्स पड़ गए हैं। जो मैंने सेवइयाँ ऐड किया था वो इकट्ठा हो गई है। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहो तो दूध गर्म करके भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें ढक्कन लगाकर धीमी आंच पर पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो ये लगभग पाँच मिनट हो गया है। तो चेक कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं सेवइयाँ हमारी काफ़ी हद तक फूल कर तैयार हो गई है, सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा। तो मैंने एक कप के करीब चीनी ऐड किया है और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ढक्कन लगाकर दो मिनट तक पकाएंगे फिर से। तो आप देख सकते हैं दो मिनट हो गया है। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर और इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो खीर हमारी बनकर तैयार हो गई है। गैस गैस को ऑफ़ कर लेते हैं। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। आप चाहो तो ड्राई फ्रूट पहले भी ऐड कर सकते थे, मैंने बाद में किया है। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और दूसरे बाउल में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं खीर को मैंने दूसरे बाउल में निकाल लिया है। बहुत ही अच्छी रबड़ीदार खीर बनकर तैयार हुई है हमारी। थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। दूसरी वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।